दोस्तों, जैसे कि बात करेंगे बेहतर सा house plan के बारे में, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका डायमेंशन अगर बात करेंगे इसका तो आप देख सकते हैं ये तैंतीस फीट बाई सत्ताईस फीट का है, यानी कि thirty three feet by twenty seven feet का ये प्लान है। दोस्तों, इस प्लान के बारे में आपको पूरा डिटेल्स बताएँगे, कितना बजट आएगा, कितना खर्च आएगा इसे बनवाने में। दोस्तों, हम प्लान डिज़ाइन के हिसाब से सारा कॉलम्स हमने यहाँ पे सेटअप किया है और यहाँ पे आपको कॉलम का साइज़ जो मिलने वाला है दोस्तों दस इंच बाई दस इंच का, यानी कि दोस्तों पचास एम एम बाई दो सौ पचास एम का कॉलम्स मिलेगा। यानी कि दोस्तों आप घर का कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं घर बनाने का, तो कॉलम कभी भी दस इंच बाई दस इंच का कम से कम डालें और इस कॉलम में चार स्टील का रॉड यूज़ करें जो बारह एम एम से कम ना हो। तो यहाँ पे सबसे पहले एंट्री आप देख सकते हैं। एंट्री करने के बाद सबसे पहले हम दोस्तों बात करेंगे स्टीयर के बारे में यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने जो जीना का फिक्सिंग किया है Staircase का, तो आप इस तरह से देख सकते हैं। यहाँ पे सात इंच का राइजर हमने डाला है और दस इंच का ट्रेड डाला है, यहाँ पे देख सकते हैं, और तीन फीट तीन इंच वाइट का स्टेप्स। तो इस प्रकार से यहाँ पे स्टेयर का हमने फिक्सिंग किया। उसके बाद दोस्तों वॉल्स के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे बाहर की दीवार की मोटाई दस इंच है, तो एक एक करके सारा जो वॉल्स है मतलब आउटर यानी कि बाहर की दीवार को हम यहाँ पे वर्टिकली इरेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे एक्चुअली हमने दस इंच मोटाई की वॉल प्रोवाइड किया है, दिया है। तो आप भी कभी भी घर का कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, घर बना रहे हैं, तो बाहर की दीवार की मोटाई दस इंच रखें और ये आपको सेफ्टी यानी कि प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये आपको वॉल्स मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम सारा वॉल्स प्रोवाइड कर लेते हैं। उसके बाद एक वॉल्स यहाँ पे है, एक वॉल यहाँ पे है एंड इसको भी हम ले लेते हैं वर्टिकली। उसके बाद प्लींथ हाइट मार्क कर लेते हैं। तो प्लीन का मार्क आउट हम करेंगे दोस्तों यहाँ पे एक्चुअली दो फीट प्लीन का हाइट है। तो प्लीन का हाइट जब भी आप प्रोवाइड करें तो कम से कम दो से ढाई फीट रखे हैं। अगर आपके एरिया में वाटर लॉगिंग है या फिर रोड है तो उसका लेवल एक बार चेक कर लें, उसके हिसाब से प्लीन का हाइट प्रोवाइड करें। या फिर तो दोस्तों आप जो नियरेस्ट में आपका घर बन चुका है उसका रेफरेंस बेसिस पे आप इसका प्लीन आप हाइट प्रोवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको प्लेन का मार्किंग यहाँ पे देख सकते हैं, हमने आपको रिकमेंड करें कि दो फीट से ढाई फीट रखें। उसके बाद दोस्तों जैसे ही आप एंट्री करेंगे तो यहाँ आपको मेन एंट्री मिलेगा दरवाज़ा। जैसे कि मेन दरवाज़ा आप डाल रहे हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा चार फीट बाई सात फीट का दरवाज़ा है और सात फीट के ऊपर जो तीन फीट का वाल वाल आएगा लिंटल के ऊपर, इस वाल को हम कॉलम से यहाँ पे हम कनेक्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मिल जाएगा मेन डोर और इस डोर के थ्रू आप एंट्री कर पाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपको लिविंग कम डाइनिंग एरिया है। उसके बाद सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे लिविंग कम डाइनिंग एरिया के बाद यहाँ पे जो कोना में एक bedrooms है, फर्स्ट में इसका वाल्स जिसकी पार्टीशन वाल्स बात करेंगे अंदर की दीवार है, तो ये आपको मिल जाएगा फाइव इंच थिकनेस की, यानी कि पाँच इंच मोटाई की। तो ये वाला बेडरूम मिलेगा और इसका जो डोर मिलेगा आपको three feet by seven feet का, सात फीट के ऊपर तीन फीट का वाल रहेगा। तो दोस्तों हम आपको क्लियरली ए टू जेड हम बताएंगे आपको। तो यहाँ पे सात फीट के ऊपर तीन फीट का वाल रहेगा। तो ये वाला आपको बेडरूम, उसके बाद यहाँ पे कॉमन बाथरूम मिलेगा आपको। तो वॉल्स हम लेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं जो आपको पार्टीशन वाल्स एंड इसका डोर दोस्तों बात करेंगे two feet six inch by seven feet का, यानी कि दो फीट छः इंच बाई सात फीट का डोर रहेगा, सात फीट के ऊपर तीन फीट का वाल, इसे हम दूसरे वाल से कनेक्ट करा देंगे। तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं ये वाला कॉमन बाथरूम। उसके बाद एक बेडरूम यहाँ पे रहेगा एंड इसका वाल्स लेंगे हम, तो ये वाला वाल देख सकते हैं आप, और इसका डोर रहेगा three feet by seven feet का, यानी कि सेम है सेवन फीट। यानी कि दोस्तों कभी भी आपको लिंटल लेवल जो होता है वो सात फीट पे होता है, तो यहाँ पे सात फीट के ऊपर जो तीन फीट का वाल रहेगा ये वाला वाल कॉलम से कनेक्ट होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला बेडरूम। उसके बाद एक बेडरूम यहाँ पे, एक्चुअली ये थ्री बी एच के का house plan है, यानी कि तीन bedrooms हमने यहाँ पे प्रोवाइड किया है इसमें। तो एक ए वाला बेडरूम मिल जाएगा और इसका जो आपको लाइन रिमूव कर लेते हैं, ओके। इसका जो आपको डोर रहेगा तो सेम एज bedrooms का door three feet by seven feet का है, लेकिन इस बेडरूम का डोर कम से कम तीन फीट बाई सात फीट रखें, मैक्सिमम साढ़े तीन फीट बाई सात फीट रख सकते हैं आप। तो ये वाला आपको बेडरूम मिल जाएगा। और यहाँ पे उसके बाद ये आपको अगर बात करेंगे स्टीयर देख सकते हैं यहाँ पे है, और किचन, तो यहाँ पे अगर किचन की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं कॉर्नर में किचन मिलेगा आपको। तो ये वाला आपको किचन मिलेगा और किचन का स्लैब दो फीट वाइड है, दो फीट आठ इंच हाइट लेते हैं इसका। और इसका डोर की बात करेंगे दोस्तों दो फीट छः इंच बाई सात फीट का डोर रहेगा। तो यहाँ पे सात फीट के ऊपर तीन फीट का वाल रहेगा, तो इसे हम कॉलम से कनेक्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं ये वाला आपको किचन यहाँ पे मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पे कि विंडोज़ कहाँ कहाँ पे प्रोवाइड करनी है। तो यहाँ पे विंडो डालने से पहले दोस्तों हम बताएंगे कि सील लेवल जो रहेगा बॉटम ऑफ विंडो का रहेगा तो थ्री फीट पे रहेगा और हाइट हम यहाँ पे चार फीट प्रोवाइड कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो चार फीट रहेगा ये चार फीट, और खिड़की का जो साइज रखेंगे हम इस बेडरूम के लिए four feet by four feet, चार फीट चौड़ाई चार फीट हाइट। तो यहाँ पे विंडो का ओपनिंग आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जैसे कि लिविंग कम डाइनिंग एरिया है तो यहाँ पे भी एक विंडो हम डाल लेते हैं। उसके बाद किचन है तो किचन का साढ़े तीन फीट बाई चार फीट रख लेते हैं। तो यहाँ पे किचन का विंडो आ जाएगा एंड इसका वेंटिलेशन का ओपनिंग किचन का, ओके। उसके बाद दोस्तों इस साइड अगर आएंगे तो यहाँ पे आप चाहे तो एक डाल सकते हैं ताकि स्टीयर के बगल में, ताकि स्टीयर वाला एरिया जो आपको लाइटिंग एंड वेंटिलेशन प्रॉपर हो जाएगा। तो यहाँ पे सील लेवल भी हमें यहाँ पे आपको गैलरी टाइप का जो एरिया है तो यहाँ पे आपको जो रहेगा तो उसको दो फीट छः इंच वाइज आप चार फीट का डाल सकते हैं यहाँ पे एक, या फिर आप देख लेंगे साइज उसके हिसाब से ओपनिंग कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम बैक साइड की बात करेंगे, इस साइड पीछे साइड में अगर आपको क्लोज है तो क्लोज रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम विंडो प्रोवाइड कर रहे हैं। तो सील लेवल थ्री फीट है और हाइट की बात करेंगे तो फोर फीट हाइट हम यहाँ पे प्रोवाइड कर लेते हैं। ये आपको चार फीट और यहाँ पे चार फीट बाई चार फीट का इस बेडरूम के लिए खिड़की डाल लेते हैं हम, और यहाँ पे इसका ओपनिंग भी डाल लेते हैं, आप देख सकते हैं ये वाला। उसके बाद एक विंडो का ओपनिंग यहाँ पे हम प्रोवाइड करेंगे एंड इसको यहाँ से रिमूव कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये वाला विंडो का ओपनिंग। और इस साइड में दोस्तों आप आएंगे तो सेम एज रहेगा, थ्री फीट यहाँ पे लिंटर लेवल ये थ्री फीट यहाँ बॉटम सील लेवल रहेगा, ओके। उसके बाद चार फीट हाइट, तो यहाँ पे एक विंडो आ जाएगा एंड इसका हम ओपनिंग प्रोवाइड कर लेंगे। उसके बाद एक विंडो यहाँ पे आएगा एंड इसका भी हम ओपनिंग प्रोवाइड कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो रहेगा आपको बाथरूम जो रहेगा, तो इसके लिए यहाँ पे एक ओपनिंग प्रोवाइड कर लें वेंटिलेशन का। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने डोर विंडोज़ का ओपनिंग प्रोवाइड कर दिए और कॉलम्स भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों हम इसका आपको फर्नीचर सेटअप कर लेते हैं इस प्लान में, जैसे कि फर्नीचर का कैसा दिखेगा। तो दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं इस house plan में हमने कॉलम, डोर, विंडोज़ का ओपनिंग प्रोवाइड कर लिया है। उसके बाद फर्नीचर भी। अगर दोस्तों हम यहाँ पे अगर बात करें इस प्लान के बारे में, फर्नीचर के बारे में, तो आप देख सकते हैं सारा हमने फर्नीचर सेटअप किया है। जैसे ही आप एंट्री यहाँ पे जैसे कि एंट्री करेंगे आप, तो दोस्तों यहाँ पे एंट्री करने के बाद आप देख सकते हैं ये वाला आपको एंट्री जैसे करेंगे तो यहाँ पे लिविंग कम डाइनिंग एरिया देख सकते हैं, फर्नीचर सेटअप है हॉल में और डाइनिंग एरिया में। उसके बाद bedrooms में भी यहाँ पे हमने फर्नीचर सेटअप कर दिया है, columns, door, windows proper fix कर दिए हैं हमने। तो दोस्तों इस प्लान के अगर बात करेंगे इसका मेज़रमेंट के बारे में कि इसका आपको डायमेंशन क्या मिलने वाला है, तो चलिए इसका मेज़रमेंट के बारे में बात कर लेते हैं। ओके, तो thirty three feet by twenty seven feet का है। तो स्टेयर की बात करें तो छः फीट छः इंच वाइड रहेगा बाई इलेवन फीट। उसके बाद यहाँ पे इसका रूम का साइज बारह फीट बाई आपको मिल जाएगा यहाँ पे ग्यारह फीट का। एक बेडरूम यहाँ पे है जो बारह फीट बाई आपको ग्यारह फीट का मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे जो आपको बाथरूम रहेगा seven feet by four feet का। उसके बाद यहाँ पे किचन रहेगा छः फीट छः इंच बाई आपको नाइन फीट सिक्स इंच का। उसके बाद लिविंग कम डाइनिंग एरिया की बात करेंगे तो आपको बारह फीट बाई आपको मिल जाएगा यहाँ पे तेरह फीट ग्यारह इंच का। उसके बाद एक बेडरूम यहाँ पे जिसका साइज बारह फीट बाई आपको मिल जाएगा नौ फीट छः इंच का। तो और अगर दोस्तों बात करें इसका कंस्ट्रक्शन करना चाहेंगे तो इसकी लागत की बात करें दोस्तों, ये आपको बारह से तेरह लाख पड़ सकता है, डिपेंड करेगा मटेरियल एंड कंस्ट्रक्शन के लोकेशन पे। उम्मीद करते हैं कि आज का प्लान काफ़ी अच्छा लगा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देने के लिए।